कुछ जगा पे स्कूलों में जो प्राफशना सभाई होती है तो वहां जो जागरूट टीचर है उन्होंने विक्सित भारत क्या है आजादी के 100 साल होंगे तब तक कैसे आगे बढ़ना है ये बच्चे तब 25-35 साल के हो जाएंगे तब उनका वविश्य कैसा होगा इन सारे व पच्चों ने गारंटी वाली गाड़ी के स्वागत में कई गावों में बढ़िया रंगोलिया बनाई है कुछ लोगों ने कलर वाली रंगोली नहीं बनाई तो गावों के फूल पत्ते-पौधे लेकर के कहीं सुखे पत्ते जोड़ करके बहुत बढ़िया बढ़िया गाड़ी आने पर हर घर के दर्वाइजे पर जिस दिन आने वाली उसके एक दिन पहले शाम को लोगों ने घर के बार दिया जलाया ताकि पूरे गाउं में गारंटी वाली गाड़ी का एक वाताउन बन जाए यानि जो लोगों का उमंग है और कुछ लोग तो मैंने सुना कि गाउं के बहार तक जाते हैं गाड़ी आने वाली हैं तो पूजा का सामान लेकर के आरती लेकर के फूल लेकर के गाउं के दरवाई जैने गाउं के बहार जो पैड़ होता है नाका होता है या गेट होता है वहां तक गए और गाड़ी का स्वागत करते हुए अंदर तक ले इसीद भारत संकल क्यात्रा के स्वागत के लिए हर गाउं में अच्छी स्वागत समित्या बनाई है गाउं के सब बड़े बुजूर्ग समात के सभी बर्क के लोग सबको स्वागत समित्यों में जुड़ा है और स्वागत समित्य के लोग इसका स्वागत करने के लिए तेहरि तो मैंने कोशिच की हैं एक दो दिन क्या सबते पहले बता दो भी फ़लानी तारीक को आएगा डिगनी तारीक को आएगा इतने बजाएगा तो गाउवालों के इतना उत्सा है तो पहले से अगर प्रदा चले जगा तो ज्यादा तैयारिया करेंगे और जिन गाउं में भीडिल किया जा रहा है और मैंने देखा उसमें सेल्फी पॉइंट बनते हैं इतनी सेल्फी लोग ले रहे हैं और गाउं के भी मात आये बैने मोबाइल फोन पून का उपयोग करना सेल्फी लेना और ये सेल्फी अप्लोड करते हैं मैं देखना हूँ इतने खुशनेजर आते हैं लोग और मुझे संतोस हैं कि जैसे जैसे यह यात्रा देश के कोने कोने में पहुंच रही हैं लोगों का उत्सा और ज्याधा बढ़ता जा रहा है ओडिशा में जगह जगह पारम पारीक ट्राइबल डांच से नृत्य करते हैं लोग जो परमपरागरता हमारे लोगों ने फोटो भेजे टिप उसका वीडियो भेजा वेश्ट खाती हिल के रामब्राय में कारकम के दर्वान थानिये लोगों ने खूप सुंदर सास्क्रितिक कारकम किये नृत्य का अयोजन किया अंडामान और लक्षदिप दूर दूर को पूस्ता ने ऐसे हिलांके इ यहां अब तो बर्ब गिरी हैं वहां पर भी स्वागत कारकम में कोई कमी नजन नहीं आ रहे हैं मुझे अभी बताए एक कारकम में अभी तो बोले आज पास के लोग इतनी बड़ी मात्रा में है चोटा था गाउं था लेकिन चार सौड़े चार हजार लोग इकटे हो गए ऐसे अंगिनित उधारन रोज देखने को मिल रहे हैं वीडियो देखने को मिल रहा है पूरा सोचल मीडिया भरा हुआ है मैं तो कहूंगा कि इन कामों की इनी तयारियों के जो कामों रहे हैं साइद मुझे तो पूर्य पता भी नहीं होगा इतनी वीवीत देता है लोगों पहुंचने वाली हैं उनको भी तैयारी करने के लिए काम आजाए यह सारे सुजाव जो लोगों ने किया है वह अनुभा उनको भी काम आजाए तो यह कि उसकी भी अगर एक लिश्ट बन जाए और वो भी पहुंच जाए तो गावों में उत्सा बढ़ाने में काम आएगा इससे उन शेत्रों के लोगों की भी मदद मिलेगी जहां यह गारंटी वाली गाड़ी पहुंचने वाली हैं जो करना चाहता है लेकिंगे क्या करना उपता नहीं है उनको आइडिया मिल जाएगा सात्यों सरकार की लगातार कोशिश है कि जब मोधी की गारंटी वाली गाड व्यक्ति उस गाड़ी तक जुरूर पहुंचना चाहिए गंटे भर के लिए खेट का काम छोड़ करके जाना चाहिए हर बच्चों को बुड़ों को भुजूर्गों को सब को ले जाना चाहिए क्योंकि हमें देश को आगे बनाना है और जब ऐसा होगा तभी हम हर लाभारत तक पहुंच पाएंगे तभी शत्व प्रतिशत सेच्वरेशन का जो संकल्प है ना वह पूरा हो जाएगा हमारे इस प्रयास का गाउं गाउं में असर भी दिखाई दे रहा है मोदी की गारंटी वाली गाड़ी पर पहुंचने के बाद लगबग एक लाख नए लाभार्व्यों ने उजवला योजना के तहट मुप्त गैस कनेक्शन ले लिया है आवेजन किया है कुछ गाउं है जैसे अभी मैं बात कर रहा था बिहार से तो वहारी प्रीह का जी कह र रहे हैं इस यात्रा के दौरान मोके पर ही 35 लाख से अधिक आविश्मान काड भी दिये गए हैं और आविश्मान काड यान एक प्रकार से किसी भी बिमार व्यक्ति को जीवन जीने का एक बहुत बड़ा अवसर की गारंटी बन जाता है गारंटी वाली गाड़ी पहुंचन पर जिस प्रकार लाखोर लोग अपना हिल्स चेक अप करा रहे हैं और मुझे खुशी है कि सभी राज्यों में हिल्स का कैम्प लगता है इसके साथ तो गाउं में डॉक्टर बड़े-बड़े आ रहे हैं मशीन आ रहे हैं तो सब का मेडिकल चेक अप हो जाता है शरी की आरोग्य मंदिरों में जाकर जिसको पहले हेल्स एन वैलनेस सेंटर कहते थे अब लोग उसको आईुश्माण आरोग के मंदिर कह रहे हैं वहाँ पर जाकर के भांति भांति के टेस्ट करवा रहे हैं शात्योग केंद्र सरकार और देश की जनता के बीच एक सीधा रिस्ता एक भावात्मक रिस्ता और मैं तो जब कहता हूं आप मेरे परिवार जन तो मेरे परिवार जनों तक पहुंचने का यह आपके सेवक का एक प्रयास है मैं आपके गाउं तक आ रहा हूं गाड़ी के माध्यम से आ रहा हूं क्यों आपके सुखदुक का साफी बनूं आपकी आशा अकांच को सम्झू उसको पूरा करने के लिए पूरी सरकार की शक्ति लगाओं हमारी सरकार माई बाप सरकार नहीं है बलकि हमारी सरकार तो महतारी पिता की सेवक सरकार है माबाप का जो एक बच्चा सेवा भाव करता है वैसे ही ये मोदी आपकी सेवा का काम करता है और मेरे लिए तो जो गरीब है जो वंचित है वे साब लोग जिनको कोई पुस्ता नहीं है जिनके लिए सरकारी दफ्तरों के दरवाजे तक बंद है जिनको कोई नहीं पुस्ता है उनको मोदी सबसे पहले पुस्ता है मोदी पुस्ता ही ऐसा नहीं मोदी पूजता भी है मेरे लिए तो देश का हर गरीब मेरे लिए बी आई पी है देश की हर माता बेहन बेटी मेरे लिए बी आई पी है देश का हर किसान मेरे लिए बी आई पी है देश का हर युवा मेरे लिए बी आई पी है मेरे परिवार जनों देश में हाल में हुए विदान सभा चुनावों के परणावों की आज भी बहुत चर्चा हो रही है इन चुनाव नतीजों ने ये साप कर दिया है कि मोदी की गारंटी में ही दम है मैं सभी मतदाताओं का आभारी हूँ जिनोंने मोदी की गारंटी पर इतना भरोसा किया लेकिन साथियों सवाल ये भी है कि जो हमारे विरोध में खड़े हैं उन पर देश को भरोसा क्यों नहीं है दरसल कुछ राजनितिक दलों को ये सीधी बात समझ नहीं आ रही है कि जूठी गोष्णाए करके वो कुछ हासिल नहीं कर पाएंगे चुनाव सोचल मीडिया पर नहीं जनता के बीच जाकर जीतना होता है चुनाव जीतने से पहले जनता का दिल जीतना आवश्यक होता है जनता के विवेक को कम आखना ठीक नहीं है अगर कुछ विपक्षी दलों ने राजनितिक स्वार्थ के बजाएं सेव में मुसीबतों में तकलिफों में न रहती दसकों तक सरकारे चलाने वालों ने अगर इमानदाली से काम किया होता तो जो गारंटी मोदी को आज देनी पड़ रही है वो पचात साल पहले ही पूरी गई हो गई होती मेरे परिवार जनो विशिद भारत संकल पर यात्रा चल रही है इसमें भी बहुत बड़ी संक्या में हमारी नारी शक्ती ही शामिल हो रही है हमारी माताय बेने जूड रही है मोदी की गारंटी की गाड़ी के साथ फोटो खिचाने के भी उनमें होड मची है आप देखिए गरीबों के जो चार करोड से अधिक गर बने हैं न कोई कल्पना कर सकता है हमारे देश में चार करोड गर इतने कम समय में है गरीबों को मिले और सबसे मेरी खुझी तो इसमें है कि चार करोड गर मिले ने उसमें सत्तर प्रतिशत लाबारती महिलाये हैं मतलब की अगर किसी गाउं में दस गर बने हैं तो उसमें से साथ पक्के गर माताओं के नाम पर रेजिश्टर हो गए हैं जिनके नाम पहले एक उर्पिय की भी संपती नहीं थी आज मुद्रा रुण के हर दसला भारतियों में से भी साथ महिलाये हैं किसी ने दुकान ढबा खोला किसी ने सिलाई कढ़ाई का काम शुरू किया किसी ने सेलून पार्लर ऐसे अनेक बिजनेश शुरू किये आज गाउं गाउं में देश की 10 करोड बहने स्वयम सहायता समू से जुड़ी है ये समूं बहनों को अतिरिक्त कमाई के साधन दे रहे हैं उन्हें देश की प्रगति में भागिदार का सिधा अवसर दे रहे हैं सरकार महिलाओं का कौशल विकास की तरब ध्यान दे रहे हैं और मैंने एक संकल्प लिया है शायद कोई भाई पुरी जिन्दगी पर रक्षामंदल इतनी कर लें ऐसा संकल्प नहीं ले सकता है जो मोदी ने लिया है मोदी ने संकल्प लिया है कि मुझे मेरे गाउं में ये जो स्वह सहायता समू चला रहे हैं मुझे दो करोड़ बेरित बेहनों को कि दो करोड़ बेहनों को मैं लखपती दीदी बनाना चाहता हूं वो गर्व से खड़ी रहे हैं और कहें मैं लखपती दीदी हूं मेरी आए एक लाख रुप्य से जादा है अभी कुछ दिन पहले ही हमने देश में कि मैं देधियों को नमन करता हूं उनको प्रनाम करता हूं को उनकी शक्तिकों मैं अधर करता हूं और इसलिए सरकार ने एक विज़ना बनाई है नमो ड्रोन दीदी छोटे में लोग उसको बोलते हैं नमो दीदी इन नमो ड्रोन दीदी है या तो कोई कहें उसको नमो तो दीदी यह अभ्यान शुरू किया गया है इस अभ्यान के जद्रिया है प्रारंब में हम 15,000 वह सहायता समू सेल्फ हेल्फ ग्रूप उसकी जो महने हैं उनको ट्रेनिंग देगे इन नमो ड्रोन दीदी बनाएंगे फिर उनको ड्रोन दिया जाएगा और गाउं में जैसे ट वैसे दवाई चुड़कने का काम हो फर्टिलाइजर चुड़कने का काम हो फसल को देखने का काम हो पानी पहुंचाए नहीं पहुंचाए वो देखने का काम हो यह सारे काम अब ड्रोन करक सकता है और गाउं में रहने वाली हमारी बहनों बेटियों को ड्रोन उडाने की ट प्रेनिंग के बाद बेहनों बेटियों को यह नमो ड्रोन दीदी की पहचान मिलेगी जो इसको सामाने बाशा में लोग नमो दीदी कहते हैं दीदी को नमो तो अच्छी बात है हर गाव में दीदी को नमो तो यह नमो दीदी नमो दीदी देश की किसी ववस्ता को आधुनिक टेक्नोलोजी से तो जोड़ेगी ही उन्हें कमाई का अतिरित साधन भी मिलेगा और उसके कारण खेती में बहुत बड़ा बड़लाव आएगा हमारी खेती वज्ञानिक होगी आदूनिक होगी टेक्नोलोजी वाली होगी और जब माताई वहले करती है ने फिर तो सब लोग इ हमारी शक्ती हो युवा शक्ती हो किसान हो या फिर हमारे गरीब भाई भेहन विक्सीद भारत संकल्प यात्रा के पती इनका समर्थन अद्भूत है मुझे जानकर काफी अच्छा लगा कि इस यात्रा के दोरान एक लाग से जादा हमारे जो नवजवान खिलाडी है गाउं गाउं खेल कुद को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं एक लाग से जादा खिलाडियों को पुरस्कृत किया गया है उनको सम्मानित किया गया है यह युवा खिलाडियों को खेल की दुनिया में आगे बढ़ने के लिए बहुत बड़ा प्रुस्षान मिलने वारा है आपने देखा होगा नमो यह लोग डाउनलोड करते हैं वैसे ही माई भारत के वॉलेंटियर भी बन रहे हैं नवजवान गाउं गाउं में नमो माई भारत वॉलेंटियर के रुप में जिस उसा के साथ